हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं अमन सिंह राजपूत एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे ई लर्निंग प्लेटफॉर्म मुफ्त शिक्षा पे। आज की वीडियो में हम क्लास सिक्स का चैप्टर एट करेंगे जिसका नाम है डेसिमल। तो डेसिमल के बारे में कल पढ़ा था हमने, कल की क्लास में कवर किया था इंट्रोडक्शन कि डेसिमल क्या होता है, डेसिमल को फ्रैक्शन में कैसे चेंज किया जाता है, फ्रैक्शन से डेसिमल में कैसे चेंज किया जाता है, मेजरमेंट में कैसे यूज किया जाता है और नंबर लाइन पे शो कैसे किया जाता है। तो वो हमने थ्योरी कुछ Introduction Part में कवर किया था एग्जाम्पल के साथ में। उम्मीद है सबको समझ में आ गया होगा और सबने अच्छे से समझ लिया होगा, पढ़ लिया होगा। तो आज की वीडियो में कवर करने वाले हैं एक्सरसाइज 8.1 क्लास सिक्स का, वो भी मैथ का, तो ठीक है। तो आज सीखेंगे कि 6.1 में जो प्रॉब्लम्स है उनका सॉल्यूशन, उनको फेस कैसे किया जाएगा, उनके साथ डील कैसे करेंगे हम, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे निकाला जाएगा इजी वे में और स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी, वीडियो को एंड तक देखेंगे और वीडियो को लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी देंगे कि आपको कैसी लगी वीडियो और वीडियो में क्या-क्या समझ में आया या फिर अगला टॉपिक क्या होना चाहिए वीडियो के ऊपर, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और पढ़ते हैं हम डेसिमल के बारे में। तो तो डेसिमल 8.1 एक्सरसाइज कर रहे हैं हम, जिसका पहला क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए आपको बोला गया कि write the following numbers in given the table. In numbers को टेबल की फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो पहले हम टेबल बनाएंगे। कौन से टेबल? वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड वाला टेबल, ठीक है। तो इसलिए टेबल बना लेते हैं एक। पहले लिखेंगे वंस, टेंस, हंड्रेड, ठीक है। आगे थाउजेंड आएगा, फिर टेन थाउजेंड आएगा, फिर लाख आएगा, फिर टेन लाख, फिर करोड़, टेन करोड़, ऐसे आगे बढ़ता जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पे आता है टेंथ, फिर हंड्रेड, फिर थाउजेंड, फिर टेन थाउजेंड, फिर लाख, फिर करोड़, टेन करोड़, टेन लाख, फिर करोड़, फिर टेन करोड़, ऐसे बढ़ता जाएगा आगे, ठीक है। तो ये कोई टेबल हमारे पास एक टेबल है, ठीक है, इसको हम शो करते हैं वन अपॉन टेन की फॉर्म में, इसको हम शो करते हैं वन की फॉर्म में, इसको टेन की फॉर्म में और इसको हंड्रेड की फॉर्म में। तो चलिए सीखते हैं। देखिए हमें क्या दिया है, पहले क्वेश्चन ए पार्ट में, ए पार्ट के लिए सॉल्व करेंगे तो यहाँ लिखेंगे ए पार्ट, यहाँ ए पार्ट लिखेंगे और फिर सॉल्व करेंगे। ए पार्ट में क्या है, टेन, टेंस कितनी बार है, देखिए टेंस तीन बार है, एक दो तीन, तो टेंस के आगे क्या आएगा, थ्री, तो टेंस जहां भी है वहां पे थ्री आ जाएगा। फिर क्या है, वंस, वंस कितनी बार है, एक बार, तो एक एक हो गया। फिर ये टेंथ कितनी बार है, टेंथ, टेंथ दिख रहा है, तो ये है टेन टू बार, तो यहां लिखेंगे टू। तो ये नंबर क्या बन जाएगा, नंबर अगर बनाए तो ये बन जाएगा थर्टी वन प्लस टेन को क्या लिख, टेंथ को क्या लिखते हैं, टू अपॉन टेन, तो ये बनेगा thirty one plus two upon ten को क्या लिखते हैं, फ्रैक्शन से डेसिमल में कन्वर्ट करना सिखाया गया था। नीचे एक जीरो है तो एक डिजिट के बाद पॉइंट लगाएंगे हम, तो एक डिजिट के बाद पॉइंट मतलब टू पॉइंट जीरो पॉइंट टू, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा थर्टी वन पॉइंट टू। ठीक है, इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन करेंगे बी पार्ट के लिए। देखिए ए पार्ट का सॉल्यूशन बस इतना ही था, बस आप लोगों को इतना ही करना था। ठीक है, टेबल की सहायता से आप इजीली कर सकते हैं इसे। दूसरा पार्ट है, देखिए हंड्रेड, हंड्रेड कितनी बार दे रखा है, हंड्रेड जो है वन दे रखा है, तो हंड्रेड की जगह वन लिख देंगे। फिर आपको टेंथ दे रखा है, टेन, टेंस कितनी बार दे रखा है, टेंस वन बार, वन दिया है ना बस, तो टेंस वन लिखेंगे, टेंस वन। वंस कितनी बार है, वंस तो दिया ही नहीं है। और टेंथ कितनी बार दिया है, देखिए टेंथ फोर बार दिया है, तो यहां लिखेंगे फोर। अगर यहाँ पे कुछ नहीं था तो जीरो, यहाँ पे कुछ नहीं था तो जीरो, तो ये क्या बन गया, one one zero plus four upon ten, क्योंकि ये टेंथ था। टेंथ कैसे लिखते हैं, वन अपॉन टेन, तो ये फोर अपॉन टेन हो गया। ठीक है, अब फ्रैक्शन से डेसिमल में कन्वर्ट करना सिखाया गया था आपको। देखिए नीचे एक जीरो है तो क्या लिखेंगे, एक डिजिट के बाद पॉइंट लगाएंगे, तो ये पॉइंट लगाएंगे हम जीरो पॉइंट फोर, तो यहां आएगा वन वन जीरो पॉइंट फोर, तो ये होगा हमारा आंसर। तो पहला क्वेश्चन बस इतना ही था, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, आपको बस टेबल बनाना था और फिर कन्वर्ट करना था नंबर्स को ये इमेज को देख के। तो उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं उसका सॉल्यूशन। आपको बोला है कि write the following decimals in the place value table. Place value table से डेसिमल, Decimals को लिखना है। place value table क्या होती है, Write the following decimals in the place value table. चलिए टेबल बना लेते हैं place value. यहाँ पे लिखेंगे वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, और यहाँ पे आ जाएगा टेंथ, आगे आएगा फिर हंड्रेड, फिर फिर थाउजेंड, फिर टेन थाउजेंड, फिर लाख, फिर टेन लाख, फिर करोड़, टेन करोड़, ऐसे बढ़ता जाएगा। हम टेंथ को क्या लिखते हैं? वन अपॉइंट टेन, वंस को वन लिखते हैं, टेन को टेन लिखते हैं, हंड्रेड्स को हंड्रेड लिखते हैं और थाउजेंड्स को थाउजेंड लिखते हैं। ठीक है, इसको हम टेबल के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। टेबल बना लिया हमने। अब पहला ए पार्ट देखिए, ए पार्ट के लिए सॉल्यूशन। ए पार्ट में क्या बोला है, ये पॉइंट से पहले वाला क्या होता है? आप सबको पता है पॉइंट से पहले वाला टेन होता है, टेंथ होता है, तो टेंथ की जगह क्या दिया है? फोर। अब देखिए वंस की जगह है नाइन और टेन की जगह है वन, तो वंस की जगह हम नाइन लिखेंगे और टेंस की जगह क्या लिखेंगे? वन। आगे कुछ नहीं दिया तो हंड्रेड की भी वैल्यू जीरो हो जाएगी और थाउजेंड की भी वैल्यू जीरो हो जाएगी। ऐसी बी पार्ट के लिए देखिए, बी पार्ट में क्या बोला कि वंस की जगह क्या है? जीरो, तो वंस की जगह हम जीरो लिख देंगे और टेंथ की जगह क्या है? टेंथ की जगह है थ्री। पॉइंट के बाद जो होता है नंबर वो टेंथ के लिए होता है, ठीक है, ये टेंथ के लिए है, तो टेंथ के लिए थ्री था और उससे पहले क्या था? वंस के लिए जीरो, और बाकी कुछ नहीं दिया तो जीरो जीरो जीरो। ऐसी सी के लिए देखेंगे, सी के लिए देखिए टेंथ के लिए क्या है? सिक्स, तो यहां लिख देंगे सिक्स। फिर यूनिट के लिए वन के लिए क्या है? वन के लिए देखिए वंस के लिए जीरो है तो यहाँ लिख देंगे जीरो। फिर टेंस के लिए क्या है? टेंस के लिए है वन, तो यहाँ लिख देंगे वन। बाकी कुछ नहीं दिया तो जीरो जीरो। ये हमारा सॉल्यूशन होगा। डी पार्ट के लिए देखिए, डी पार्ट में बोला है कि टेंथ के लिए क्या है? टेंथ के लिए है नाइन, तो टेंथ की जगह नाइन आ जाएगा। फिर वंस की जगह है, ये वंस की जगह है, ये टेन की जगह है, ये हंड्रेड की जगह है। तो पहले वन की जगह फाइव है तो फाइव लिख देंगे, फिर टेन की जगह जीरो है तो जीरो, और हंड्रेड की जगह टू है तो टू।
बाकी कुछ नहीं दिया तो जीरो। तो ये हमारा सॉल्यूशन होगा इस क्वेश्चन के लिए टेबल की फॉर्म में। तो आप लोगों को कुछ पॉइंट्स दिए गए थे, कुछ नंबर्स दिए गए थे डेसिमल के अंदर, आपको टेबल बना के वन टेन से हंड्रेड थाउजेंड की टेबल बना के उसमें कन्वर्ट करना था, शो करना था टेबल की फॉर्म में। तो हमने इजीली कर लिया, उम्मीद आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए अगला देखते हैं, question number three. Question number three में बोला है कि write each of the following ऐसा Decimals, डेसिमल की फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो टेबल की फॉर्म में पहले कन्वर्ट कर लेते हैं ताकि बहुत आसान तरीके से हम देख सकें इसे। तो चलिए टेबल बना लेते हैं, फिर वही लिखेंगे वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, और यहाँ आता है टेंथ, हंड्रेड, ठीक है, आगे थाउजेंड, टेन थाउजेंड बढ़ते जाता है। तो यहाँ पे थाउजेंड को लिखते हैं हम वन जीरो जीरो, हंड्रेड को लिखते हैं वन जीरो जीरो, टेन को लिखते हैं वन जीरो, और वन को लिखते हैं वन, और टेंथ को लिखते हैं वन अपॉन टेन, हंड्रेड को लिखते हैं वन अपॉन हंड्रेड, ठीक है। तो चलिए टेबल बना लेते हैं। टेबल की फॉर्म में यहाँ से एक लाइन, यहाँ से एक लाइन, यहाँ से एक लाइन, ये, ये और ये, ठीक है। तो आपको बोला है सेवन, सेवन टेंथ, जो टेंथ है, ये जो टेंथ है हमारे पास वो कितना दिया है सेवन, ये दिया है सेवन। तो ये पार्ट ए के लिए है, यहाँ पे ए लिख देंगे, ए के लिए, ठीक है। टेंथ जो है वो टू है एंड नाइन जो है टेंथ है, टेंथ की वैल्यू है टू, टेंथ का है हमारा ये है। बी पार्ट के लिए लिख लेते हैं, बी पार्ट के लिए टेंथ क्या है, टेंथ की वैल्यू है टू और नाइन्थ टेंथ की वैल्यू है, ये टेंथ की वैल्यू टू थी और टेंथ की वैल्यू है नाइन, तो टेंथ की वैल्यू हम नाइन लिखेंगे यहाँ। यहाँ पे बीच में कुछ नहीं है मतलब जीरो जीरो, यहाँ पे कुछ नहीं है zero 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 zero, जहां पे कुछ नहीं होता मतलब जीरो है, ठीक है। सॉरी, ये टेंथ की जगह था, हंड्रेड की जगह नहीं था, तो ये टेंथ की जगह हम नाइन लिखेंगे और ये भी जीरो जीरो था, ठीक है। सी के लिए देख लेते हैं, सी के लिए क्या है, सी में बोला है कि 14.6, 14.6 कैसे लिखते हैं, 14.6, ठीक है, 14.6 तो ऐसे लिखते हैं। तो टेंथ के लिए क्या है सिक्स, वंस के लिए क्या है फोर, और टेंथ जो टेंथ होता है उसके लिए क्या है, टेंस के लिए है वन। तो टेंथ के लिए सिक्स था, वंस के लिए था फोर और टेंथ के लिए था, टेंस के लिए था वन। तो चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, डी पार्ट, बाकी सब जीरो जीरो है। डी पार्ट 102 वंस, हंड्रेड कितने हैं हमारे पास, वन है, हंड्रेड कितने हैं, वन है, और टू वंस है, वंस कितने हैं, टू है, बाकी कुछ नहीं, मतलब यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, ठीक है। अगला ई पार्ट क्या है, ई पार्ट देख लेते हैं। इसमें बोला six hundred point eight, six hundred, six hundred point eight, तो टेंथ की जगह क्या है एट, वंस की जगह है जीरो, टेंस की जगह है जीरो और हंड्रेड की जगह है सिक्स, और इसकी जगह कुछ नहीं मतलब जीरो। अब इसे नंबर्स के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं डेसिमल की फॉर्म में, तो फर्स्ट वाले के लिए आ जाएगा, बस टेंथ है तो टेंथ को लिखते हैं सेवन अपॉन टेन, जो आएगा जीरो पॉइंट सेवन के इक्वल, ठीक है। सेवन अपॉन टेन मतलब अपॉन में कितने टेन है, एक ही टेन है ना, एक ही जीरो है, तो एक पॉइंट, एक डिजिट के बाद पॉइंट लग जाएगा, मतलब जीरो पॉइंट सेवन। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पे टेंथ की जगह है टू, वंस की जगह है जीरो और टेंथ की जगह है नाइन, तो ये आ जाएगा twenty plus nine upon ten, तो इसे लिखेंगे हम ट्वेंटी, नाइन अपॉन टेन क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट नाइन, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी पॉइंट नाइन। इसी प्रकार से थर्ड के लिए देखेंगे हम, थर्ड के लिए क्या है, थर्ड के लिए देखिए, थर्ड में ये वन है और ये फोर है और ये सिक्स है, तो टेंथ के लिए तो सिक्स है, वंस के लिए फोर है और टेंस के लिए वन है, और यहाँ पे देखिए हंड्रेड्स के लिए भी दिया है, हंड्रेड्स के लिए भी वन है, तो ये आएगा हमारा one hundred fourteen plus six upon ten, इसको क्या लिखेंगे one hundred fourteen plus six upon ten क्या होगा जीरो पॉइंट सिक्स, क्योंकि नीचे वन जीरो है तो वन डिजिट के बाद पॉइंट लग जाएगा, तो इसका आंसर आएगा हमारा वन फोर्टीन पॉइंट सिक्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, डी की वैल्यू, डी में क्या क्या दिया है ये देखिए, बाकी सब जीरो जीरो, तो बस टू दे रखा। वंस जो है डी में क्या है, one hundred and one hundred and two ones. Okay, hundred one है और टू वंस है, मतलब कि एक सौ दो दिया है डी के लिए, तो इसके लिए एक सौ दो है बस। और ई के लिए देख लेते हैं, ई के लिए six hundred hundred point eight, six hundred point eight, ये फोर्टीन पॉइंट सिक्स था, हमने एक वन एक्स्ट्रा जोड़ लिया, ये नीचे वाले के लिए था, हमने ऊपर वाले में जोड़ लिया, तो यहाँ जो आएगा वो फोर्टीन पॉइंट सिक्स आएगा, ठीक है। यहाँ पे वन फोर्टीन नहीं आएगा, फोर्टीन पॉइंट सिक्स आएगा। ये था ट्वेंटी पॉइंट नाइन, ये फोर्टीन, तो ये आ जाएगा फोर्टीन पॉइंट सिक्स, और ये था हमारा एक सौ दो, ठीक है। अगले वाला देख लेते हैं। अगले वाले के लिए क्या था कि सिक्स हंड्रेड पॉइंट एट, देखिए यहाँ पे हंड्रेड की जगह सिक्स है, तो यहाँ पे सिक्स हंड्रेड पॉइंट एट, ये तो पहले से बोला गया है, इसे कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, ये पहले से क्वेश्चन में बोला गया। तो ऐसे हम किसी भी नंबर को डेसिमल की फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। अगर आपको टेबल की फॉर्म आता है तो टेबल की फॉर्म में पहले लिख लीजिए और फिर डेसिमल में कन्वर्ट कीजिए। बिना लिखे भी कर सकते हैं, लेकिन लिख के ज्यादा समझ में आएगा, इसलिए मैंने लिख के समझाया आप लोगों को, ताकि अच्छे से समझ पाए आप लोग। इसलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number four. Question number four में क्या बोला है कि write each of the following as a decimals. Decimal की फॉर्म में लिखना है, फ्रैक्शन में दिया गया है, डेसिमल में लिखना है। चलिए लिखते हैं। पहला ए पार्ट के लिए क्या हो जाएगा, आपको दिया है five upon ten, five upon ten, नीचे कितने जीरो है, एक जीरो है, तो पॉइंट कितने के बाद लगेगा, एक के बाद, तो पॉइंट लगेगा एक के बाद, मतलब जीरो पॉइंट फाइव से होगा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरे क्वेश्चन में आपको दिया है three plus seven upon ten, तो थ्री का तो थ्री ही रहेगा, सेवन अपॉन टेन क्या होता है, नीचे कितने हैं जीरो एक, तो पॉइंट कितने के बाद लगेगा, एक डिजिट के बाद, तो यहाँ पे लिखेंगे जीरो पॉइंट सेवन, तो ये आ जाएगा थ्री पॉइंट सेवन हमारा। इसी प्रकार से देखिए अगला क्वेश्चन, ये two hundred sixty plus five plus one upon ten, तो सिक्स टू हंड्रेड लिखेंगे, फिर सिक्सटी लिखेंगे, फिर फाइव लिखेंगे, प्लस वन अपॉन टेन लिखेंगे। तो देखिए two hundred plus sixty plus five क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड सिक्सटी फाइव, प्लस वन अपॉन टेन क्या होता है, नीचे एक जीरो है तो एक जीरो है तो एक के बाद पॉइंट लगेगा, मतलब जीरो पॉइंट वन आएगा आंसर हमारा। तो इसको प्लस कर देंगे तो two hundred sixty five point one जो होगा हमारा आंसर होगा। चलिए अगला देख लेते हैं। ये सत्तर दिया है, seventy plus eight upon hundred, eight upon ten है सॉरी, ठीक है। तो एट अपॉन टेन को क्या लिखते हैं हम, एट अपॉन टेन को नीचे एक जीरो है तो एक के बाद पॉइंट लगाएंगे, मतलब जीरो पॉइंट एट जो होगा वो होगा, ठीक है। तो इसे प्लस करेंगे तो सेवेंटी पॉइंट एट जो आएगा हमारा आंसर आएगा। इसी प्रकार से देखिए एटी एट अपॉन टेन दिया गया है, एक डिजिट का पॉइंट लगाएंगे क्योंकि नीचे एक जीरो है तो एक डिजिट का पॉइंट लगाएंगे तो एट पॉइंट एट जो होगा हमारा आंसर होगा। तो उम्मीद है सबको समझ में आ रहा होगा। इंट्रोडक्शन पार्ट में पूरे अच्छे से समझाया गया है कि कैसे किया जाता है ऐसे फ्रैक्शन से डेसिमल में और डेसिमल से फ्रैक्शन में। तो आप लोग जरूर से देखें इंट्रोडक्शन पार्ट ताकि आप लोग को अच्छे से क्लियर हो सके। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन इसका अगला पार्ट है थ्री अपॉन टू। देखिए अब क्या करेंगे, अपॉन में तो टू है, टेन होता तो हम इजीली पॉइंट में कन्वर्ट कर सकते थे, लेकिन अब कैसे करेंगे? तो अब करने के लिए हमें दो तरीके हैं, या तो टू को थ्री से डिवाइड कर दे तो आंसर आ जाएगा, या फिर हमें पता है कि नीचे अगर टेन होगा तो एक के बाद पॉइंट लग जाएगा, ठीक है। तो नीचे टेन बनाने के लिए ऊपर नीचे फाइव फाइव से मल्टीप्लाई कर दूंगा मैं, ठीक है। फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया ऊपर और नीचे, तो ऊपर तो फिफ्टीन बन गया और नीचे बन गया टेन, और फिफ्टीन अपॉन टेन मतलब किसी के भी अपॉन में टेन होता है मतलब वन के बाद पॉइंट लगेगा, एक डिजिट के बाद पॉइंट लगेगा, तो वन पॉइंट फाइव आपका आंसर होगा। ये देखिए टू अपॉन फाइव है, टू अपॉन फाइव को कैसे कन्वर्ट करेंगे, नीचे क्या होना चाहिए टेन, तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें, टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ऊपर आ जाएगा फोर, नीचे आ जाएगा टेन, तो लिखेंगे हम जीरो पॉइंट फोर, ठीक है। इसी प्रकार से ट्वेल्व अपॉन फाइव है, नीचे क्या होना चाहिए टेन, तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे, क्योंकि मैथ में क्या होता है जिससे मल्टीप्लाई करेंगे उसी से डिवाइड करना होता है, ताकि इक्वेशन पे कोई इफेक्ट ना हो, वो कैंसिल आउट होके वन हो जाए, ठीक है। तो ये देखिए ट्वेल्व को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर, और फाइव को टू से करेंगे तो टेन, और नीचे अगर टेन है तो पॉइंट कितने के बाद लगेगा, एक के बाद, तो टू पॉइंट फोर हमारा आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि राइट द फॉलोइंग decimals as a fraction, reduce the fraction is the lowest form. पहले डेसिमल से फ्रैक्शन बनाना है, फ्रैक्शन को लोएस्ट फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो चलिए बनाते हैं। ऊपर देखिए पहले डेसिमल को भूल जाइए, डेसिमल से फ्रैक्शन निकालने के लिए क्या करते हैं, पहले डेसिमल को हम भूल जाते हैं, ठीक है। तो हम डेसिमल को भूल गए, तो ऊपर नंबर क्या बना सिक्स। फिर डेसिमल कितने के बाद लगा था, देखिए डेसिमल वन डिजिट के बाद लगा था, सिक्स के बाद ही तो लगा था ना, तो वन डिजिट के बाद लग रहा डेसिमल, मतलब जीरो कितने आएंगे नीचे, एक के साथ एक जीरो आएगा, एक कंपलसरी आएगा नीचे, एक के साथ एक जीरो आएगा, कभी दो भी आ सकता है कभी तीन भी आ सकता है, लेकिन इसमें एक है। अब कॉमन फैक्टर को काटिए, कॉमन फैक्टर क्या दिख रहा है, टू से ऊपर भी कट रहा है, टू के टेबल में सिक्स भी आता है, टू के टेबल में टेन भी आता है, तो टू से काटेंगे, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, तो थ्री अपॉन फाइव हमारा आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए अगर पॉइंट को हम भूल जाएंगे तो ऊपर नंबर मिलेगा हमें ट्वेंटी फाइव, वन कंपलसरी है, वन लिखना ही लिखना है अपॉन में, ठीक है। वन हर के केस में आएगा, हर केस में आएगा वन, तो हर केस में लिखना है वन को, वन को भूलना नहीं है। अब जीरो डिपेंड करता है पॉइंट के ऊपर, देखिए एक के बाद पॉइंट लगा है तो एक जीरो आएगा, दो के बाद लगा होता तो दो जीरो आता, तीन के बाद लगा होता तो तीन जीरो आता, ठीक है। अब इसे कैंसिल कर देते हैं, लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। देखिए ट्वेंटी फाइव, फाइव के टेबल में ट्वेंटी फाइव आता है और फाइव के टेबल में टेन भी आता है, तो फाइव से काटेंगे, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो फाइव अपॉइंट टू जो होगा हमारा आंसर आएगा। देखिए वन पॉइंट जीरो है तो वन अगर हमने वन लिख दिया, पॉइंट हटाया तो क्या बचा, जीरो भी बचा, तो ऊपर तो टेन मिल गया हमें, नीचे वन कंपलसरी होता है और पॉइंट कितने के बाद लगा है, एक डिजिट के बाद, तो एक जीरो आ जाएगा, तो टेन अपॉइंट टेन, टेन की टेबल में टेन आता है तो कैंसिल हो गया, वन आ गया, ठीक है। टेन वन जा टेन, तो फिर वन आ गया हमारा आंसर। इसी प्रकार से देखिए ये थ्री पॉइंट एट है, पॉइंट को भूलेंगे तो ये थर्टी एट मिलेगा ऊपर, वन कंपलसरी होता है और पॉइंट कितने के बाद लगा है, एक डिजिट के बाद पॉइंट लगा है, एक डिजिट के बाद पॉइंट लगा है, ठीक है। तो यहाँ पे एक जीरो लगाएंगे तो ये थर्टी एट अपॉन टेन आ गया। अब टू से कैंसिल करेंगे, टू के टेबल में थर्टी एट भी आता है और टेन भी आता है, तो ये आ गया टू वन जा टू, बचा क्या वन, एटीन बन गया, टू नाइन जा एटीन और ये टू फाइव जा टेन, तो नाइनटीन अपॉन फाइव जो आएगा हमारा आंसर आएगा, ठीक है। चलिए आगे के पार्ट्स देखते हैं, आगे क्या करना है। आगे है हमारा thirty thirteen point seven, thirteen point seven point को भूल जाएंगे, पॉइंट को हटा देंगे तो क्या मिलेगा हमें, हमें मिलेगा वन थर्टी सेवन, वन कंपलसरी होता है, पॉइंट कितने के बाद है, वन डिजिट के बाद, तो वन जीरो आ जाएगा।
ये कट रहा है क्या? नहीं, टू से कट रहा है, टू से नहीं कट रहा, तो चलिए ये लोएस्ट फॉर्म ही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर पॉइंट को भूल जाएंगे तो ऊपर मिलेगा टू वन टू अपॉन वन तो कंपलसरी होता है, और पॉइंट एक के बाद लगाया तो एक जीरो आएगा। कॉमन फैक्टर टू दिख रहा है, टू के टेबल में टेन आता है और टू के टेबल में टू वन टू भी आता है। तो चलिए टू से काट लेते हैं, टू फाइव जा टेन, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो एक सौ छः, one hundred six upon five हमारा आंसर होगा। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पे ऊपर मिलेगा सिक्सटी फोर, पॉइंट को भूल गए तो, और वन कंपलसरी होता है और एक डिजिट के बाद पॉइंट लगा है तो नीचे क्या आएगा एक जीरो, तो वन के साथ एक जीरो आ जाएगा, तो ये आ गया टेन, ये कैंसिल हो रहा है टू से, टू फाइव जा टेन और थर्टी टू जा सिक्सटी फोर, तो थर्टी टू अपॉन फाइव हमारा आंसर होगा। तो इसी प्रकार से बहुत ही आसान तरीके से हमें करना है स्टेप बाय स्टेप कि कैसे कन्वर्ट करते हैं फ्रैक्शन से डेसिमल में और डेसिमल से फ्रैक्शन में, ये आपको बताया जा चुका है, इसलिए आप इजीली कर पा रहे हैं, ठीक है। और आप कमेंट करते रहिए, बताते रहिए कि कौन सा स्टेप आपको समझ नहीं आ रहा, ताकि हम साथ साथ क्लियर करते जाएं, क्योंकि आपके एग्जाम बहुत ही करीब है, आपको एग्जाम में अच्छे से परफॉर्म करना है, अच्छे मार्क्स लाने हैं, जिसके लिए अपने डाउट्स को साथ साथ सॉल्व करना जरूरी है। तो साथ साथ सॉल्व करते रहिए ताकि अच्छे नंबर आ सके। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला है कि express the following as centimetre using the decimals. Centimetre की फॉर्म में कन्वर्ट करना है सबको, ठीक है। तो मेजरमेंट में बताया गया था आपको कि कैसे सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया जाता है। एक बार फिर से बताता हूं मैं आपको। आपको पता होगा कि एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होता है, ठीक है। और अगर इसे मिलीमीटर में कन्वर्ट करें तो टेन से दोनों तरफ डिवाइड करेंगे हम, तो ये वन अपॉइंट टेन हो जाएगा सेंटीमीटर। टेन से टेन कट गया, मतलब वन सेंटी वन एम एम की वैल्यू आ गई हमारी वन अपॉन टेन सेंटीमीटर। तो मिलीमीटर को सेंटीमीटर कन्वर्ट करने के लिए टेन से डिवाइड करना होता है, ठीक है, टेन से डिवाइड करेंगे तो टू मिलीमीटर है, तो देखिए हम लिखेंगे कि वन मिलीमीटर इक्वल टू होता है वन अपॉन टेन सेंटीमीटर। फिर यहां लिखेंगे टू मिलीमीटर इक्वल टू होगा टू अपॉन टेन सेंटीमीटर।
और टू अपॉन टेन सेंटीमीटर क्या होता है बताइए? टू अपॉन टेन है, मतलब कि वन जी वन पॉइंट डिजिट के बाद पॉइंट लगेगा, एक डिजिट के बाद एक संख्या के बाद पॉइंट लगाएंगे तो यहाँ पे मिलेगा हमें जीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर। ठीक है, इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पे लिखेंगे कि one millimetre equal to one upon ten centimetre. फिर हमें थर्टी मिलीमीटर का निकालना है, तो दोनों तरफ थर्टी से मल्टीप्लाई कर देंगे, थर्टी इंटू वन मिलीमीटर, यहाँ पे आएगा one upon ten into thirty centimetre, thirty one जा थर्टी, तो थर्टी मिलीमीटर की वैल्यू जो आएगी वो थर्टी अपॉन टेन सेंटीमीटर के बराबर आएगी। और थर्टी अपॉन टेन को सॉल्व करेंगे तो पॉइंट कितने के बाद लगेगा, या तो पॉइंट लगा सकते हैं या तो कैंसिल कर सकते हैं। टेन वन जा टेन, टेन थ्री जा थर्टी, तो ये आ गया थ्री सेंटीमीटर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आपको ऐसे लिखना one millimetre equal to one upon ten centimetre, फिर one sixteen, one sixteen millimetre equal to one sixteen upon ten centimetre. अब आप लोग सोचेंगे ये कैसे आया, तो यहाँ पे मैंने मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करूंगा एक सौ सोलह से तो एक सौ सोलह एकम एक सौ सोलह आएगा, और एक सौ सोलह से इधर भी करूंगा तो एक सौ सोलह एकम एक सौ सोलह, नीचे टेन था तो टेन। ठीक है, या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं कि कभी भी हम मिलीमीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो हमें चेंज किस में करना पड़ेगा, हमें टेन से डिवाइड करना है। बेसिकली इसे टेन से डिवाइड करना है, इसे भी टेन से, इसे भी टेन से। हमने किया भी यही है, देखिए टेन से डिवाइड किया है, यहाँ भी टेन से डिवाइड किया है, यहाँ भी टेन से डिवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो आपको अगर कभी भी मिलीमीटर में क्वेश्चन दिया हो, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना हो तो टेन से डिवाइड करना होता है। तो चलिए टेन से डिवाइड करते हैं। टेन है नीचे तो वन डिजिट के बाद पॉइंट आएगा, मतलब इलेवन पॉइंट सिक्स हमारा आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसी के कुछ अलग पार्ट्स हैं, फोर सेंटीमीटर, टू मिलीमीटर, इन सबको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। तो देखिए डी पार्ट के लिए क्या करेंगे, फिर से वही लिखेंगे one millimetre equal to one upon ten centimetre. ठीक है, अब क्योंकि फोर सेंटीमीटर पहले से ही सेंटीमीटर में है तो इसे चेंज तो करना नहीं है, तो प्लस करेंगे टू मिलीमीटर, टू मिलीमीटर को टू अपॉन टेन सेंटीमीटर लिख सकते हैं। अभी बताया था ना कि मिलीमीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें करना होता है टेन से डिवाइड। मिलीमीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए टेन से डिवाइड करना होता है। ठीक है, तो इसे टेन से डिवाइड कर देंगे तो ये फोर सेंटीमीटर है, टेन से डिवाइड किया तो वन डिजिट के बाद पॉइंट आएगा क्योंकि नीचे टेन है, तो जीरो पॉइंट टू हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसे प्लस कर देंगे तो four point two centimetre final answer होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, इसको भी ऐसे ही करेंगे, one M M equal to one upon ten C M. ठीक है, तो one sixty two M M की वैल्यू जो आएगी one sixty two upon ten centimetre के बराबर होगी। और one sixty two upon ten मतलब वन पॉइंट वन डिजिट के बाद पॉइंट लगेगा, मतलब टू के बाद पॉइंट लगेगा क्योंकि टू वन डिजिट है। ठीक है, उसके बाद पॉइंट लगाएंगे तो सिक्सटीन पॉइंट टू हमारा आंसर होगा। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका लास्ट पार्ट है एटी थ्री एम एम, तो लिखेंगे one M M equal to one upon ten C M. यहां लिखेंगे eighty three M M equal to eighty three upon ten C M. M M का मतलब मिलीमीटर, सी एम का मतलब सेंटीमीटर। ठीक है, अब देखिए नीचे क्या है, वन डिस दस है, टेन है, वन जीरो है, एक जीरो है, एक जीरो है तो पॉइंट कितने के बाद आना चाहिए, एक डिजिट के बाद। तो एक डिजिट के बाद पॉइंट लगाएंगे तो एट पॉइंट थ्री सेंटीमीटर हमारा आंसर होगा। तो उम्मीद है सबको समझ में आ गया होगा, सबने अच्छे से सीख लिया होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं इसका भी सॉल्यूशन। आपको बोला है कि between which two whole numbers on the number lines are given the number lines. ठीक है, are given numbers line, which of which of these whole numbers is nearest of the numbers. मतलब आपको बताना है कि जो ये है 0.8 है, ये किस किस के बीच लाई करेगा, नियरेस्ट किसके किसके बीच है, किसके किसके बीच में आएगा अगर नंबर लाइन पे शो करेंगे आप। तो 0.8 देखिए यहाँ पे आएगा कोई 0 और 1 के बीच में, क्योंकि 0 से वो बड़ा है, 0.8 है, 0.8 बड़ा है, तो 0 से वो बड़ा है और 1 से क्या है, छोटा, तो ये किसके बीच में लाई करेगा, यहाँ लिखेंगे 0 टू 1। ठीक है, इसको अच्छे से लिखेंगे ताकि कंफ्यूजन ना हो, 0 टू 1। इसी प्रकार से आपको 5.1 बोला है, 5.1 का मतलब 5 से तो बड़ा है वो और 1 6 से छोटा है। देखिए 5.1 इन दोनों के बीच में लाई करेगा, 5.1 यहाँ आएगा तो 6 से तो वो छोटा है, 5 से क्या है, बड़ा है। नियरेस्ट क्या है, नियरेस्ट 6 है। आप बोलेंगे वो तो 7 से भी छोटा है, 8 से भी छोटा है। आपको नियरेस्ट वैल्यू चाहिए, नियरेस्ट वैल्यू कौन सी है, तो नियरेस्ट वैल्यू 5.1 की नियरेस्ट क्या है, ठीक है, 5 से तो बड़ा है वो लेकिन 6 से छोटा है, तो लिखेंगे फाइव टू सिक्स। इसी प्रकार से देखिए टू पॉइंट सिक्स टू से बड़ा होता है और थ्री से छोटा होता है, तो two to three. Six point four six से बड़ा होगा और जो सेवन है उससे छोटा होगा। सिक्स पॉइंट फोर कैसे आएगा, देखिए सिक्स पॉइंट फोर यहाँ कहीं आएगा तो सिक्स से तो बड़ा है, सेवन से वो छोटा है। तो ऐसे आप नंबर लाइन को देख के कंक्लूजन निकाल सकते हैं। नाइन पॉइंट वन, नाइन से तो बड़ा होगा और टेन से छोटा होगा। आपको समझने का एक बहुत ही आसान तरीका बता रहा हूं। देखिए आपको जब भी ये नंबर्स दिए जाए तो जो लेफ्ट साइड नंबर लिखा है, जो पॉइंट से पहले नंबर लिखा है, इस साइड जो नंबर लिखा है उससे वो हमेशा छोटा होगा, ठीक है, और उसके अगले वाले नंबर उससे हमेशा वो बड़ा होगा और उसके अगले वाले राइट वाले नंबर अगले वाले नंबर से हमेशा छोटा होगा। जैसे देखिए फाइव पॉइंट वन है, मैंने क्या बोला फाइव टू सिक्स, मतलब लेफ्ट साइड में क्या है फाइव है, तो फाइव से तो वो छोटा होगा, बड़ा होगा। और जो सिक्स है, अगला नंबर फाइव का अगला नंबर क्या होता है सिक्स होता है, तो सिक्स से वो छोटा है। टू पॉइंट सिक्स है, टू से तो वो बड़ा होगा इसलिए टू लिखा है, और टू का अगला नंबर थ्री, तो थ्री से वो छोटा होगा। सिक्स पॉइंट फोर है तो सिक्स से तो वो बड़ा होगा, सिक्स का अगला नंबर क्या होता है सेवन, तो सेवन से वो छोटा होगा। तो ऐसे ही बताइए कि फोर पॉइंट नाइन किससे बड़ा होगा और किससे छोटा होगा, फोर से तो वो बड़ा होगा लेकिन फाइव से छोटा होगा, फोर का अगला नंबर तो फाइव ही होता है ना। तो ऐसे हम कैलकुलेट करते हैं, कंक्लूजन निकालते हैं किसी भी नंबर्स का, ठीक है। आगे देख लेते हैं question number eight. Question number eight में बोला है कि show the following numbers on the number line. Number line पे आप लोगों को ये नंबर शो करने हैं, कैसे, चलिए करते हैं। आपको पता बताया गया, अभी अभी बताया गया कि जीरो पॉइंट टू किसके बीच में आएगा, जीरो से तो बड़ा होगा वो, वन से छोटा होगा, तो ये लाइक करेगा जीरो टू वन। ये किसके बीच लाई करेगा वन टू टू, ये वन टू टू, ये किसके बीच में लाई करेगा टू टू थ्री। तो चलिए एक एक करके शो कर देते हैं। जीरो जीरो टू वन करना है, मतलब एक नंबर लाइन बनानी है जिसपे जीरो होना चाहिए और वन होना चाहिए, ठीक है। और जीरो पॉइंट टू को शो करना है, मतलब बीच में कितने डिजिट होते हैं, दस डिजिट होते हैं, दस भागों में बांटते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और अगला ये दस। तो आपको जीरो पॉइंट टू शो करना है।
ये जो होता है वो 0.1 होता है, ये जो होता है वो 0.2 होता है, ये 0.3 होता है, ये 0.4 होता है, 0.5 होता है, ये 0.6 होता है, ये 0.7 होता है, ये 0.8 होता है, ये 0.9 होता है। ठीक है, तो आपको किसे शो करना है, 0.2 को। तो 0.2 कहाँ दिख रहा है, यहाँ पे, यहाँ डॉट बनाइए और यहाँ एक सर्कल कर दीजिए, 0.2 को हमने शो कर दिया। इसी प्रकार से 1 और 2 के बीच में लाइन खींचनी है तो एक लाइन खींचेंगे, यहाँ लिखेंगे 1 और यहाँ लिखेंगे 2, ये सेकंड वाले के लिए। ठीक है, इसके बीच 10 नंबर होते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10। ठीक है, इसमें भी मार्क कर लेते हैं। ये जो होगा 1.1 होगा, ये 1.2 होगा, ये 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9। आपको शो क्या करना है, 1.9 को। 1.9 यहाँ आ रहा है, मतलब इसको सर्कल कर दीजिए, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से अगले पार्ट में आपको शो करना है किसको, 1.1 को। तो 1.1 1 और 2 के बीच में है, तो फिर से करेंगे 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और अगला 10। ठीक है, चलिए इसका भी लिख लेते हैं। ये हो जाएगा 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9। ठीक है, आपको करना 1.1 को शो, तो 1.1 कहाँ है, यहाँ पे है, तो इसको हम सर्कल कर देंगे, ये हो गया 100 नंबर लाइन पे 1.1। ठीक है, अब 2.5 को करना है, एक और बना लेते हैं, ऐसे नंबर लाइन खींचेंगे, 2.5 2 और 3 के बीच में लाई कर रहा है। अब लिख लेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो यहाँ लिखेंगे 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, 2.7, 2.8, 2.9। तो आपको 2.5 को शो करना है। 2.5 मतलब ये रहा, इसे हम शो कर देंगे 2.5 को। 2.5 को हम नंबर लाइन पे शो कर लिया। ठीक है, तो ऐसे हम शो करते हैं किसी भी नंबर को, डेसिमल वाले नंबर को नंबर लाइन पे। उम्मीद है समझ में आ रहा होगा आप लोगों को और मजा भी आ रहा होगा। इसीलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9, और फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन। ठीक है, इसका सॉल्यूशन देखेंगे। आपको बोला है कि write the decimal numbers represented by the points A B C and D on the given line, number line.
क्या कहना चाहता है ये कि जो नंबर लाइन है हमारे पास उसमें ए कौन सा नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है, बी कौन सा कर रहा है, सी कौन सा कर रहा है और डी कौन सा कर रहा है, वो आपको नंबर्स लिखने हैं। तो यहाँ पहले लिख लेंगे हम ए बी सी और डी इक्वल टू में नंबर्स लिखने हैं, ठीक है। देखिए ये जो होता है हमारा, पहले नंबर्स लिख लेते हैं। ये 0.1 होता है, ये 0.2 होता है, ये 0.3 होता है, ये 0.4 होता है, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9, ये फिर 1 हो गया। फिर यहाँ से स्टार्ट होगा 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9, ये हो गया 2, 2.0 मतलब 2। फिर हो गया ये 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, 2.7, 2.8, 2.9 और ये हो गया 3। तो हमें बताना है ए बी सी की वैल्यू, ठीक है। तो ए बी सी की वैल्यू बता देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ए आ रहा है 0.8 पे, तो यहाँ लिख देंगे 0.8 ए की वैल्यू। बी आ रहा है 1.3 पे, तो बी की जगह 1.3 लिख देंगे। सी आ रहा है हमारा 2.2 पे, तो यहाँ लिख देंगे 2.2। डी किस पे आ रहा है 2.9 पे, तो यहाँ लिख देंगे 2.9। तो जो हमें नंबर लाइन दिए थे उस पर हमें पता है कि दो नंबर्स के बीच में 10 नंबर्स के पार्ट में डिवाइड करते हैं हम किसी भी नंबर लाइन को, ठीक है। जैसे देखिए ये 2 है, ये 3 है, तो इसके बीच में जो नंबर्स होंगे वो 10 पार्ट में डिवाइड होंगे, ठीक है। तो ऐसे ही हमने 10 पार्ट में डिवाइड कर दिया और नंबर्स लिख दिए, और फिर हमें पता है कि ए की लोकेशन क्या है, बी की और सी की और डी की। तो ए की लोकेशन को ट्रेस कर लिया, बी का भी कर लिया, सी का भी कर लिया और डी का भी कर लिया। तो इसलिए हमें फाइंड कर लिया हमने, इजीली हमें पता चल गया कि जो ए है वो 0.8 है, जो बी है वो 1.3 है, सी 2.2 है और डी जो है 2.9 है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं उसका भी सॉल्यूशन। आपको बोला गया कि the length of Ramesh notebook is 9 centimetre and 5 mm, 5 millimetre, what will be the length in centimetre. मतलब क्या, आपको कुछ नहीं करना, आपको बोला गया है कि रमेश है उसके नोटबुक की लेंथ 9 सेंटीमीटर 5 मिलीमीटर के बराबर है, तो आपको उनको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। तो क्वेश्चन में बोला गया है कि आपको 9 सेंटीमीटर फाइव मिलीमीटर को सेंटीमीटर की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, डैश सेंटीमीटर होगा ये बताना है, ठीक है। तो सेंटीमीटर को तो कन्वर्ट करना नहीं है क्योंकि सेंटीमीटर की फॉर्म में ये, मिलीमीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। और आपको बताया गया था कि एक मिलीमीटर बराबर होता है एक बटा दस सेंटीमीटर के, तो पांच मिलीमीटर की वैल्यू आ जाएगी हमारी पांच बटा दस सेंटीमीटर, जो होता है जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के बराबर। क्यों? क्योंकि नीचे एक जीरो है तो एक डिजिट के बाद पॉइंट लगेगा, तो एक डिजिट के बाद हमने पॉइंट लगा दिया। टोटल बताना है, पहले नाइन सेंटीमीटर तो पहले से था, प्लस ये फाइव एम एम की वैल्यू क्या आई जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो ये आ जाएगा नाइन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। उसकी नोटबुक की लेंथ कितनी थी नाइन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पे जो आएगा लेंथ सेंटीमीटर में वो नाइन पॉइंट फाइव आएगा। तो उम्मीद है सबको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये है आपकी एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन। तो उम्मीद है आपने सभी क्वेश्चन को सीख लिया होगा और लास्ट क्वेश्चन पे आ चुके होंगे आप लोग, और आपको बहुत मजा आया होगा इस वीडियो में। इसलिए लास्ट क्वेश्चन करते हैं और फिर जो इस क्लास है उसको खत्म करते हैं। तो लास्ट क्वेश्चन करेंगे इस क्लास का। इसमें बोला गया कि the length of younger gram plant is 65 mm, तो express its length is centimetre. तो 65 mm को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, सॉरी mm को। और आपको पता है कि 1 mm की वैल्यू वन अपॉन हंड्रेड सेंटीमीटर के बराबर होती है, तो 65 mm की जो वैल्यू होगी वो 65 अपॉन हंड्रेड सेंटीमीटर के बराबर होगी, जो होता है नीचे कितने जीरो हैं, एक ना, तो पॉइंट कितने के बाद लगेगा, एक के बाद। तो ये आएगा हमारा आंसर 6.5 सेंटीमीटर। बस हो गया। तो आज के लिए इतने ही बच्चों। आज हमने सीखा कि 8.1 के जो प्रॉब्लम्स है, 8.1 के जो एक्सरसाइज है उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स है, कैसे सॉल्यूशन किया जाता है स्टेप बाय स्टेप। तो उम्मीद है आज की वीडियो जो है आप लोग को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा, फीडबैक दीजिए। साथ ही साथ वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी कुछ नॉलेज मिल सके। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। पढ़ते रहिए, हंसते रहिए और खेलते रहिए।